राजधानी दिल्ली के थाना वेलकम को मिली बढ़ी काम्याबी थाना वेलकम वह ओपरेशन विंगनेट की सैयुक्त टीम ने लूट के इरादे से हुए दोहरे हत्याकांद में आरोपी को कुछी घंटों में गिरफतार कर लिया है वारदात में प्रयोग हुए हथियार के साथ लूटी गई ज्वेलरी वकैश बरामत किया गया संबंधे DCP North East ने मामले की पूरी जानकारी दी कल सुबह साड़े चार बजे वेलकम थाने में डवल मुर्डर केस रिपोर्ट हुए जिसमें दो माहिलाएं जो सास और बहु हुए मुर्त वस्ता में चापों से गौत कर इंके अत्या कर दिए इनके दोनों बेटे सशांक और सार्तक जो हरीदवार और मसुरी की सहर पे बारा तरीक की रात को अपने दोस्तों के साथ निकले थे जब सुला की सुबह लोटे और उनने पाया कि दरवाजा लॉट है इस पेर किसी जब दरवाजा खोला तो उनकी मधर डॉली 45 वर्ष ग्राउन्ट फ्लोर पर मरतिवत्ता में मिली और दादी 65 वर्ष फर्ष फ्लोर पर मरतिवस्ता में पाई गई साथ है उनका पालतु को उतला सेकेंड फ्लोर पर बंद कमरे में मिला पुलिस को जब इन्फर्म किया गया पुलिस ने अपनी इफेक्टिव टीम रॉपिन की नॉर्थीज डिस्टिक पुलिस की आपस विंग साथी वेलकम थाना टीम ने बहुत अच्छी टेक्निकल इंटेलिजेंस और हुमन इंटेलिजेंस पर कारवाई करी है नेवर से पूश् रिड़ा नवस्ता में जो इनकी दादी हैं वो दस से पंदरा वार कॉल कर लेती थी तेरा तारीक की रात से कोई कॉल नहीं था इसमें जब सस्पेक्ट्स जीरोइं किये गए तो गौर किया गया कि जो इनका मित्र है सशांक और सार्तक का हर्शित उसे यह जिम्मेदारी कि वो चोदा तारीक को उसने विजिट किया गया गहन पूस्ता जब की की गई तो उसने अपना जुर्म को बूला और उसने बखलाया कि पैसों का दबाव इन दोनों लड़कों का जिससे इसने उधार में पैसे लिये हुए थे और व्याज काफी बढ़ता गया था उसी के पैस इसने साथ जी चिलची उसके मोबाइल की हिष्टरी ब्राउजर हिष्टरी से भी निकल कर आया था कि उसने गोल्ड के बदले कैश और गोल्ड को डेक्ट करने के इंस्ट्रूमेंट भी सर्च किया थे फाइनली स्कूटी उसका मोबाइल कैश और जुएलरी जो लूट गया था सभी सामान बरामत कर लिए गए साथी वेपन ओफेंस की परिक वर्ट करेंगे